हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे चैनल में एक बार। तो आज हम चैप्टर एट शुरू करने जा रहे हैं। तो इसमें हम सीखेंगे कि टाइप ऑफ Variables क्या होते हैं, जैसे X Y Z A B C हमने जो लास्ट लेक्चर में सीखा था, और Call Macro Option या फंक्शन क्या होता है, और Option Explicit क्या चीज़ होती है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैं आपको बताऊं, यहाँ पे तीन टाइप के वेरिएबल होते हैं हमारे पास। पहला होता है लोकल वेरिएबल, दूसरा होता है मॉड्यूल लेवल वेरिएबल लेवल वेरिएबल, तीसरा होता है हमारा ग्लोबल और पब्लिक लेवल वेरिएबल। ठीक है, तो ये जो हमारा लोकल वेरिएबल होता है, अगर हम लोकल वेरिएबल डिफाइन करेंगे, जो कि हम अभी तक करते आए हैं, ये आपका विद इन Macro काम करता है। लिख लेते हैं इसको भी, ये आपका विद इन Macro काम करेगा, ये आपका विद इन मॉड्यूल काम करता है, और ये आपका विद इन वर्क बुक काम करेगा। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले लोकल वेरिएबल समझ लेते हैं हम लोग। तो अपनी विजुअल बेसिक की स्क्रीन खोल लेते हैं, ऑल्ट प्लस एफ इलेवन प्रेस करके। तो क्या करते हैं, हम एक छोटा सा कोड लिखते हैं, सब लोकल लोकल नाम से एक बना लेते हैं Macro. लोकल नाम ले लेने दे रहा है, तो लोकल अंडर स्कोर वेरिएबल नाम से बना लेते हैं। लोकल अंडर स्कोर वेरिएबल बना लिया, और यहाँ पे हमने डिफाइन कर दिया दो दो वेरिएबल, जैसे डिम एक्स एच इंटीजर, ये न्यूमेरिक वाला ही वेरिएबल ले लिया हमने। फिर एक डिफाइन कर दिया डिम वाई एच इंटीजर। ठीक है, और यहाँ पे हमने x की वैल्यू रख दी टेन, y की वैल्यू रख दी फिफ्टीन। तो हमने ये दो वेरिएबल लिख लिए हैं। अब होगा क्या कि ये हमने जो वेरिएबल डिफाइन किया है, ये Macro क्या करेगा कि इन Variables को यहाँ पे सेव कर लेगा और यहाँ पे स्टोर करके इनको प्रोसेस कर देगा। लेकिन जैसे ही आप इस Macro के बाहर आओगे, फॉर एग्जांपल अगर हम इसको प्रोसेस करके देखें, अपना हम लोग लोकल विंडो भी ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे इधर ही साइड में रख लेते हैं इसको।
तो अगर मैं इसको रन करूँ एफ एट, ये एक्स को रीड कर लिया, वाई को रीड कर लिया, राइट। ये दोनों Variables रीड कर लिए इसने एज ए इंटीजर, न्यूमेरिक वाले integer, numeric data type, sorry numeric वाले इंटीजर। तो ये x को 10 रीड किया, y को 10 रीड किया, 15 किया। लेकिन अगर मान लो मैं यहाँ एक और प्रोग्राम लिख दूँ, हाँ देखिए ये सब, इस प्रोग्राम को मैं नाम लिख देता हूँ मॉड्यूल अंडरस्कोर वेरिएबल, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग वेरिएबल ले लेते हैं z, z sorry dim z h integer, numeric वाले वेरिएबल ले लेते हैं सेम। और यहाँ पे क्राइटेरिया दे देते हैं z इक्वल्स टू अपने को चाहिए x प्लस वाई, ठीक है। अब इसको रन करके देखते हैं कि ये रन होता है कि नहीं होता है। अपना वो लोकल विंडो भी खोल लेते हैं जिससे पता चलेगा कि क्या हो रहा है कोड में। यहाँ पे मैंने प्रेस किया फंक्शन प्लस एफ एट, यहाँ पे देख रहे हो ये कंपाइल एरर बोल रहा है, ये मतलब कि वेरिएबल नॉट डिफाइंड, मतलब एक्स और वाई जो है आपका ये डिफाइन ही नहीं है। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा अपने को, एक्स और वाई को क्या करना पड़ेगा, क्योंकि ये लोकल लेवल वेरिएबल था, इससे बाहर अगर गया तो ये एक्स और वाई को रीड नहीं कर पा रहे एज एन इंटीजर। तो इसको डिफाइन करने के लिए आपको ये करना पड़ेगा कंट्रोल एक्स और टॉप पे जाके, बिल्कुल टॉप पे जाके यहाँ पे आपको इसको डालना पड़ेगा कंट्रोल we, ठीक है। ये दोनों हमने डिफाइन कर दिए। अब क्या होगा, अब कहीं भी आप ये इसको दोगे एक्स वाई को एज एन इंटीजर कि किसी भी Macro में ये रीड कर लेगा। तो ये हो गया हमारा module level variable. Just top पे आपको लिखने से क्या होगा, ये वेरिएबल पूरे मॉड्यूल के लिए लिख दिया आपने एक तरह से, तो ये पूरे मॉड्यूल में ये रीड कर लेगा। तो एक बार फिर से रन करके देखते हैं, एफ एट जेड, और अब जेड की वैल्यू इसने जीरो ही दे दी, ठीक है। ये रीड तो कर लिया इसने इंटीजर, अब ये सोचोगे यहाँ तो आया नहीं एक्स वाई, तो कैसे रीड कर लिया, तो इसने ये मॉड्यूल यहाँ से रीड कर लिया, वन से रीड कर लिया, ठीक है ना। एक्स और वाई को एज एन इंटीजर रीड कर लिया, लेकिन इसकी वैल्यू ये नहीं दे रहा है। तो वैल्यू देने के लिए आपको पिक करवाने के लिए आपको एक कॉल ऑप्शन का यूज करना पड़ेगा। ये जो देखो आप यहाँ पे एक कॉल ऑप्शन की बात की थी मैंने, आ, ये Call Macro Function की, तो ये कॉल ऑप्शन आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ये कॉल और इस Macro का नाम इस Macro से कनेक्ट करवाना है अपने को, तो लोकल अंडरस्कोर वेरिएबल, अब ये कॉल ऑप्शन यहाँ पे डालने से क्या होगा, ये दोनों Macro कनेक्ट हो गए। अब अब ये क्या करेगा कि ये x में जो आपने यहाँ पे वैल्यूज डाली हैं उसको रीड कर लेगा और y में जो वैल्यू पंद्रह डाली है तो रीड कर लेगा। और जब आप इसको रन करोगे, इस कोड को रन करोगे तो पहले ये मॉड्यूल का नाम दिखा देगा, ठीक है। उसके बाद ये ये z एज इंटीजर रीड कर लेगा, फिर ये इस Macro को चलाएगा। ये जो आपने ये छोटा सा Macro लिखा है इसको चलाएगा, इसके थ्रू x और y की वैल्यू रीड करेगा, फिर ये मॉड्यूल वेरिएबल वाले Macro में आएगा और इसको रन करेगा। अभी रन करके देख लेते हैं हम लोग। तो अपनी लोकल विंडो है यहाँ पे, ठीक है। हम लोग F8 प्रेस करते हैं, यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं पहले। देखना आप F8 पहले ये जीरो जीरो वैल्यू दिखा रहा है एक्स वाई की, ठीक है। अब देखना ये रीड कर लेगा क्योंकि हमने ये कॉल कॉल ऑप्शन यहाँ पे लगा दिया है। इससे क्या होता है, ये कॉल ऑप्शन से कि ये दोनों Macro अब कनेक्ट हो गए और आपस में ये वैल्यूज ये रीड कर लेगा। तो फंक्शन F8 प्रेस करेंगे हम लोग। अब ये यहाँ पे आया, अभी ये इस वाले Macro में है, मॉड्यूल वेरिएबल वाले में, ठीक है। तो इसने z को रीड किया है एज एन इंटीजर। फिर मैंने F8 वापस प्रेस किया तो अब ये कह रहा है कि लोकल वेरिएबल वाले Macro पे चले जाओ। ये लोकल वेरिएबल वाले Macro पे चला जाएगा। ये देखो इसने x और y को रीड कर लिया है एज एन इंटीजर, लेकिन अभी वैल्यूज नहीं आई है क्योंकि अभी वैल्यूज रीड नहीं हुई है, ठीक है। यहाँ पे गए आप, ये देखा जैसे इधर गया ये वाला ऑप्शन आया, ये इस वाले Macro पे आ गया, लोकल वेरिएबल वाले Macro पे। फिर F8 प्रेस करेंगे, अब ये इसने देखो वैल्यू रीड करनी स्टार्ट कर देगी। ये ये F8 प्रेस किया, x बराबर टेन रीड कर लिया। फिर F8 प्रेस किया, y बराबर फिफ्टीन रीड कर लिया। अब क्या होगा, जैसे ये एंड होगा फिर ये जस्ट यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, ये z को रीड करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि ये हमने Macro कनेक्ट कर लिया है। तो पहले क्या होता है, यहाँ तक रन होता है, फिर ये जिस भी Macro को आपने लिंक किया है कॉल ऑप्शन के थ्रू वो वहाँ जाएगा, उस Macro को रीड करेगा, फिर वापस से इसको प्रोसेस करेगा। अब देखना ये यहाँ से स्टार्ट होगा जेड से। तो हमने ये प्रेस किया जेड, ये देखो ये जेड को रीड कर लिया इसने एज एन इंटीजर, लेकिन अभी जेड की वैल्यू नहीं दी है, लेकिन इसने ये ऑलरेडी रीड कर लिया है कि एक्स वाई की वैल्यू टेन फिफ्टीन है, तो जेड की वैल्यू अभी देखना ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगी। तो फिर एफ एट प्रेस करेंगे, ये देखो आपका Macro एंड हो गया और इसने क्या किया, ये रीड कर लिया इसको, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, ये तो हमने देख लिया विद इन मॉड्यूल वाला, ये हमारा Macro था, पहले हमने ये चला के देखा था इसको, ठीक है। और यहाँ से पहले हमने एक्स वाई को दिया था, यहाँ पे एक्स और वाई वेरिएबल डाल के एक्स एंड एज इंटीजर और वाई एज इंटीजर डाल के देखा था, तो ये एक्स और वाई को बोल रहा था कि आपने वेरिएबल सही नहीं दिया था। फिर जब हमने एक्स और वाई को बिल्कुल टॉप पे डाल दिया इधर, X X as an integer और वाई एज एन इंटीजर जब टॉप पे डाल दिया तो ये पूरे मॉड्यूल के लिए आपने वेरिएबल वो सेट कर दिया, ये फिक्स कर दिया है। तो ये रीड कर पाया उसको, लेकिन रीड कर पा रहा था एज एन इंटीजर, लेकिन ये वैल्यूज पिक नहीं कर पा रहा था। तो वैल्यूज पिक कराने के लिए अपने को कॉल ऑप्शन यूज करना होता है कि कौन से Macro के थ्रू आप वैल्यूज पिक कराना चाहते हो। तो हमने लोकल वेरिएबल का ऑप्शन पिक करवा दिया यहाँ पे, तो यहाँ पे फिर इसने रीड करना शुरू कर दिया। कॉल ऑप्शन जैसे ही डाला हमने, फिर इसने x बराबर टेन रीड कर लिया और y बराबर टेन रीड कर लिया और अपने को z की वैल्यू लिख के दे दी, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम करते हैं इस वाले Macro को, लोकल वेरिएबल वाले Macro को एक दूसरा मॉड्यूल इंसर्ट करते हैं, इंसर्ट न्यू मॉड्यूल, और यहाँ पे हम लोग जैसे एक नया Macro बनाते हैं सब, और इसका नाम रख देते हैं ग्लोबल, ग्लोबल या पब्लिक, पब्लिक लेवल वेरिएबल भी बोल सकते हैं इसे, ठीक है। और यहाँ पे हमने लिख दिया वही, जैसे हमने यहाँ पे एक्स वाई जेड लिया था, तो यहाँ पे हम लोग ए ले लेते हैं, एक A dim A H integer ले लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग बोलते हैं कि अपने को ए में रिजल्ट चाहिए x प्लस वाई का, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहाँ पे Option Explicit लिख दो। अब क्या होगा देखना, हमने वहाँ पे मॉड्यूल वन में x और y की वैल्यू डिफाइन कर रखी है, ये हमारा मॉड्यूल वन है, ठीक है। और इसमें x और y की वैल्यू डिफाइन तो कर रखी है, ठीक है। लेकिन क्या होगा जब मॉड्यूल टू में हम लोग बोलेंगे कि x और y की वैल्यू दे दो हमें a में लाके, तो ये देखो क्या रन करता है। सॉरी, यहाँ सम लिख दिया सब की जगह, और ये वाला कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, ठीक है। तो इस Macro को अब रन करके देखते हैं, क्योंकि हम तो बोलेंगे इसको भाई एक्स वाई हमने ऑलरेडी डिफाइन कर दिया है, तुम हमें वैल्यू दो उसकी ऐड करके जो हमने फंक्शन लगाया, ठीक है। तो हम एफ एट करेंगे। अब ये देखो ये फिर बोल रहा है कि वेरिएबल नॉट डिफाइंड। तो यहाँ पे हमारा आता है ग्लोबल या पब्लिक लेवल वेरिएबल, जो कि पूरी वर्कबुक में काम करेगा, ठीक है। अभी जो हमने देखा था इससे जस्ट पहले वो था मॉड्यूल वाला, और आपको जो लोकल वाला था वो खाली विद इन Macro काम करता है। तो हम वापस मॉड्यूल वन में चले जाते हैं टॉप पे, और आपको क्या करना होगा यहाँ पे, इसको डिम को या तो आप या डिम की जगह लिख दो ग्लोबल या तो लिख दो पब्लिक। तो हम ग्लोबल लिख देते हैं, अब ये देखना, ये मॉड्यूल टू में वापस जाते हैं, अब ये रीड कर लेगा इसको, ठीक है ना। लेकिन वैल्यूज अभी भी नहीं देगा क्योंकि आपने कॉल ऑप्शन लगाया नहीं है यहाँ पे। ये रीड जरूर कर लेगा लेकिन ये वैल्यूज नहीं देगा आपको 25। एक बार ये देख लेते हैं हम लोग, लोकल विंडो चला के देख लेते हैं, ठीक है। तो अब देखना, मैं दोबारा से रन करता हूँ इसको, एफ एट। अब यहाँ पे ए रीड कर लिया, अब ये एक्स वाई भी रीड किया है इसने, अभी देखते हैं कैसे रीड किया है। फिर एफ एट प्रेस किया हमने और ये ए की वैल्यू इसने जीरो ला के दे दी, ठीक है ना। तो उसने रीड तो कर लिया एक्स वाई को, लेकिन अब जब तक आप कॉल ऑप्शन नहीं लगाओगे तब तक वो वैल्यूज पिक ही नहीं कर पाएगा कि भाई आप कहाँ से एक्स वाई को जो डिफाइन, तो ठीक है आपने इंटीजर एज ए डिफाइन कर दिया, लेकिन आपने वैल्यूज कहाँ डाली है, किस Macro में डाली है। तो हमने वैल्यूज किस Macro में डाली उससे इसको कनेक्ट करवा देते हैं, कॉल और लोकल वेरिएबल वाले वेरिएबल वाले से इसको कनेक्ट करवा देते हैं हम लोग, ठीक है। तो अब दोबारा रन करके देखते हैं, देखो अब ये वैल्यूज पिक कर लेगा क्योंकि हमने कॉल ऑप्शन के थ्रू उसको उस वाले Macro से कनेक्ट करवा दिया, ठीक है। तो हम दबाते हैं एफ एट, अब ये लोकल वाले पे चला जाएगा क्योंकि पहले उसको रन करेगा, उसके बाद दोबारा इस Macro में आएगा, फिर इसको रन करेगा, क्योंकि वहाँ से वैल्यूज रीड करके लाएगा ना ये। एफ एट प्रेस किया हमने, देखो ये मॉड्यूल वन में आ गया, ये देख रहे हो मॉड्यूल वन में इसने एक्स और वाई को रीड करेगा पहले। एफ एट प्रेस किया, टेन रीड कर लिया, वाई रीड कर लिया, अब वापस मॉड्यूल टू में आ गया, ये देखो ये मॉड्यूल टू में आ गया वापस। अब ये ए की वैल्यूज आपको दे देगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ये देखा ट्वेंटी फाइव दे दिया ना इसने वैल्यू ए की। तो आप, आप ना यहाँ कर्सर ले जाके भी देख सकते हो, वैल्यूज दिखाई देंगी, जैसे ए बराबर ट्वेंटी फाइव दिखाई दे रहा है, एक्स बराबर टेन, वाई बराबर टेन। ये भी आपका एक तरीका है कि आप उसको देख सकते हो वैल्यूज को। अब क्या है, अब एक लास्ट बचा हमारा ये Option Explicit का। अब Option Explicit का यूज मैं बता देता हूँ आपको। इसको मान लो यहाँ से मैंने हटा दिया, ठीक है ना, और ये जो मॉड्यूल वन में हमने इसको ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन कर रखा था, इसको हम कर देते हैं डिम, वापस से कर देते हैं इसको, ठीक है, इसको वापस से डिम कर देते हैं जिससे ये वेरिएबल रीड ना कर पाए ग्लोबली। वापस से मॉड्यूल टू में चले जाते हैं अपने। अब देखना क्या होगा, जब हमने उसको डिम डिफाइन किया था ठीक है। जब हमने उसको डिम डिफाइन किया था और जब हमने अपना Macro रन किया था तो क्या हुआ था, इसने बोला था एक्स वेरिएबल डिफाइन करो आप, ठीक है ना। तो एक्स वेरिएबल डिफाइन नहीं था तो हमने डिफाइन किया था वापस, मतलब उस डिम वाले ऑप्शन को चेंज किया था मॉड्यूल वन में जाके, ठीक है। ये मॉड्यूल वन में जाके हमने जो ये डिम वाला ऑप्शन है इसको ग्लोबल कर दिया था, क्योंकि इसने एरर बताया था ये कोड डालने के बाद कि आपका एक्स और वाई वेरिएबल डिफाइन नहीं है। तो वापस रन करके देखते हैं, इस बार देखना क्या होगा। क्या लगता है आपको कि वापस बताएगा कि आपका ये एक्स वाई वेरिएबल डिफाइन नहीं है? Let's see, F eight F eight local window भी लगा लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो एफ एट किया हमने, अब इसने ऑटोमेटिक इसको रीड कर लिया, इसको इसने ऑटोमेटिक ये रीड कर लिया कि ये वेरिएंट है, भले ही आपकी कोई भी वैल्यू नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन इसने रीड कर लिया। तो ये Option Explicit यहाँ पे काम आएगा आपके। अगर आपने यहाँ पे Option Explicit का ऑप्शन ले लिया, आप सिंपली यहाँ लिख भी सकते हो टॉप पे बिल्कुल Option Explicit, ठीक है, ओके कर दो। अब देखना, अब रन करोगे, लोकल विंडो में आ जाओ, अब रन करोगे तो ये जो हमारा इसने ऑटोमेटिक वेरिएंट वाला इनको वेरिएबल का नाम दे दिया था, तो अब Option Explicit लिखने के बाद ये ऐसा नहीं होगा। एफ एट, ये देखो अब जे एक्स को क्या बोल रहा है कि वेरिएबल नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो ये हमारा Option Explicit का यूज है कि अगर आपको ये जानना है कि वो एग्जैक्ट वेरिएबल डिफाइन है कि नहीं है, तो आप यहाँ पे ऊपर Option Explicit लिख दो। अगर आप लिखना नहीं चाहते हो और हमेशा के लिए यहाँ पे इसको फिक्स कर देना चाहते हो तो यहाँ पे एक ऑप्शन है, टूल्स पे जाओगे, ऑप्शंस पे जाओगे और यहाँ पे इसको ऑप्शन को अनसेलेक्ट जो है इसको सेलेक्ट कर लेना, ओके कर देना। अब जब भी Macro खोलोगे अपने आप आपकी सीट पे ये Option Explicit लिखा हुआ आएगा और आप आराम से इसको कर लोगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था और मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ आप मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें अगर आपको पसंद आ रही हैं तो, और सब्सक्राइब भी कर दिया करें जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे।